स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए मजेदार PC BUILD के वीडियो में। तो आज का जो PC BUILD होने वाला है वो हमारा चालीस हजार के BUDGET में होने वाला है। फुल बिल्ड होगा जिसमें आपको एक डेडिकेटेड जीपीयू भी मिल जाएगा और इससे जो गेम प्ले है वो भी आप 1080p में हाई एंड मिड सेटिंग में सारी जो अभी के टाइम पे नई गेम है वो भी खेल पाओगे। और आप GTA 5 जैसी जो गेम है उसमें आप 1080p setting में आप यहाँ पे 80 के आसपास एफपीएस हाई सेटिंग में, मतलब कि एकदम वेरी हाई वाला जो सेटिंग है उसमें आपको 60 एफपीएस के ऊपर आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। उस तरीके का ये पूरा PC BUILD होगा। और वीडियो में आखिर में मैं यहाँ पे बेंचमार्क भी डाल दूंगा कि जो गेम है वो किस तरीके से परफॉर्म करती है हमारे इस PC BUILD में। और साथ साथ में ये PC BUILD उनके लिए है जो कि यहाँ पे ग्राफिक डिजाइनिंग वाला काम करना चाहते हैं, वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं, छोटी मोटी वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं, वो आप कर सकते हैं। उस तरीके की वीडियो एडिटिंग आप प्रीमियर प्रो से चाहे डेविंची रिजोल्व भी, उससे भी छोटी मोटी आप एडिटिंग कर सकते हैं। ठीक है, एकदम हाई लेवल की यहाँ पे एक्सपेक्ट मत करना इससे, बट यहाँ पे एडिटिंग का जो काम है वो भी आप कर पाएंगे। और ग्राफिक डिजाइनिंग वाला काम है तो, तो आप फोटोशॉप, इलस्ट्रेटर ये सारी चीजें आप चला पाएंगे। अभी जो थ्री डी डिजाइनिंग वाले काम वो इससे इतने अच्छे बेटर नहीं हो पाएंगे, इतने BUDGET में इतना नहीं होगा। बट ये PC BUILD उनके लिए है जिनको सिर्फ एक पीसी चाहिए अपने काम के लिए और उसके साथ साथ थोड़ा सा एंटरटेनमेंट भी उनको मिल जाए, उस तरीके का बिल्ड हो, तो उन्हीं के लिए ये PC BUILD में लाया हूं। तो बिना किसी देरी के जल्दी से शुरू करते हैं। तो गाइस अभी बात कर लेते हैं सबसे पहले कंपोनेंट की, जो कि है सीपीयू। यहाँ पे जो सीपीयू है गाइस वो हमने यूज किया है इंटेल की तरफ से आने वाला I three twelve thousand one hundred F. ये जो सीपीयू है गाइस इसमें आपको चार कोर और आठ थ्रेड मिल जाते हैं। इसकी जो बेस्ट फ्रीक्वेंसी है वो आपको थ्री पॉइंट थर्टी गीगाहर्ट्ज की मिल जाती है। यहाँ पे इसकी जो मैक्स क्लॉक स्पीड है कोर की वो यहाँ पे फोर पॉइंट थर्टी गीगाहर्ट्ज की मिल जाती है। फिर यहाँ पे अगर हम एल टू कैच मेमोरी की गाइस यहाँ पे बात करें तो एल टू कैच मेमोरी हमको फाइव एम बी की मिल जाती है। फिर यहाँ पे अगर हम रैम सपोर्ट की बात करें गाइस तो D D R five and D D R four दोनों टाइप की जो रैम है वो आप ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पे ट्वेल्थ जनरेशन का हम इंटेल का यूज कर रहे हैं प्रोसेसर, तो उसमें सपोर्ट करती है। बट मैं ये सजेस्ट करता हूं कि इस टाइप का जो सीपीयू है, मतलब कि I three वाला जो ये सीपीयू है उसके साथ आपको डी डी आर फाइव वाला बिल्ड नहीं करना चाहिए, डी डी आर फोर वाला ही बिल्ड करना चाहिए। और हम भी यहाँ पे डी डी आर फोर वाला ही बिल्ड करने वाले हैं। अभी इस सीपीयू की अगर मैं यहाँ पे प्राइस की गाइस बात करूं तो मार्केट में अभी के टाइम पे बहुत ही अच्छी प्राइस है उसमें ये मिल रहा है गाइस। मतलब कि ये प्राइस में अगर ये मिल रहा है तो इस तरीके का आपको PC BUILD करना है तो इसी प्रोसेसर के साथ अभी के टाइम पे जाना चाहिए। इससे जो पीछे के जनरेशन है उसके साथ नहीं जाना चाहिए। बहुत ही आसानी से ऑनलाइन या ऑफलाइन आठ हजार या आठ हजार के अंदर आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो इस प्राइस में अगर आपको ये सीपीयू मिलता है और इससे कम में मिलता है तो बहुत ही अच्छी डील होगी इस सीपीयू के लिए। अभी इस सीपीयू के साथ हम जो MOTHERBOARD लगाने वाले हैं उसके बारे में बात करें तो MOTHERBOARD मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है एमएसआई की तरफ से आने वाला pro H six ten M E वाला जो मॉडल है वो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। तो हम यहाँ पे डी डी आर फोर वाला ही MOTHERBOARD ले रहे हैं। इसकी जो वी आर एम है वो भी अच्छी है। आपको इसमें एम डॉट स्लॉट मिल जाता है। इसमें जो दूसरे आपको ऑप्शन है वो भी अच्छे मिल जाते हैं, मतलब कि दूसरे सारे पोर्ट तो नॉर्मल आपको यहाँ पे मिल ही जाते हैं। और अगर आप चाहें तो आगे जाके आप आई फाइव वाला जो सीपीयू है 12400F वो भी आप इसके साथ बहुत ही आसानी से अटैच करके चला सकते हैं और जो MOTHERBOARD है उस टाइप का जो सीपीयू है उसे भी हैंडल करने की पावर रखता है। फ्यूचर में आप यहाँ पे अपग्रेडेशन करते हैं तो इसके साथ आप कर सकते हैं। अभी इस MOTHERBOARD की गाइस हम यहाँ पे प्राइस की बात करें, ये जो है वो प्राइस में बहुत ही अभी के टाइम पे अच्छा चल रहा है और BUDGET में बिल्कुल आपको मिल जाएगा। मतलब कि साढ़े छह से सात हजार में आपको ऑफलाइन एंड ऑनलाइन मार्केट में आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। कहीं पे साढ़े छह में मिल सकता है, कहीं पे सात हजार में मिल सकता है। तो इसके पास आसपास आपको ये MOTHERBOARD मिले तो बहुत ही अच्छी डील होगी और बहुत ही अच्छा MOTHERBOARD है ये। अभी बात करते हैं हम यहाँ पे रैम के बारे में। तो रैम है गाइस वो यहाँ पे हम लगाने वाले हैं सोलह जीबी की एक सिंगल स्टिक, जिससे कि अगर आगे जाके हमें थोड़ा सा अपग्रेडेशन करने की यहाँ पे इच्छा हो तो हम इसमें अपग्रेडेशन भी कर पाए। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे सोलह जीबी की सिंगल स्टिक यूज की है। यहाँ पे जो मैंने रैम यूज की है गाइस, एक्सपीजी की जो रैम आती है वो हमने सिलेक्ट की है सोलह जीबी की सिंगल स्टिक बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज वाली। ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से तीन हजार रुपए में मिल जाएगी। मतलब कि बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज वाली सोलह जीबी की जो सिंगल स्टिक है वो इस प्राइस में दूसरी कोई भी नहीं मिल रही है, यही मिल रही है और अच्छी क्वालिटी वाली रैम है और अच्छे प्राइस में मिल रही है। मतलब कि तीन हजार में सोलह जीबी मिल रही है, बहुत ही अच्छी डील है, इसीलिए मैंने इसे रिकमेंडेड किया है। तो इस रैम को आपको ले लेना है, अगर तीन हजार या तीन हजार से अंदर भी मिले तो भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो अभी बात आती है यहाँ पे स्टोरेज पे, मैंने सिलेक्ट किया है एम डॉट टू वाली एस एस डी जो कि आती है डब्ल्यू डी की तरफ से ब्लू एस एन फाइव हंड्रेड सेवेंटी जो मॉडल है उसकी पांच सौ जीबी वाला जो वेरिएंट है वो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। गाइस अभी के टाइम पे अमेज़न पे एक अच्छी डील है, अट्ठाईस सौ रुपए में ये अभी के टाइम पे आपको मिल रहा है और अट्ठाईस सौ रुपए के मुताबिक इसकी जो क्वालिटी आपको गाइस मिलेगी वो एकदम नेक्स्ट लेवल है, इसीलिए मैं ज्यादातर इसको रिकमेंडेड करता हूं। और अट्ठाईस सौ रुपए में अभी मिल रही है पांच सौ जीबी वाली, तो बहुत ही अच्छी डील है, इसीलिए मैंने इसे रिकमेंडेड किया है। तो अभी बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ जो कि है गाइस यहाँ पे जीपीयू। जीपीयू है गाइस वो हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया है AMD की तरफ से आने वाला R X six thousand five hundred X T जो मॉडल है वो हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। ये जो ग्राफिक कार्ड है वो कैपेबल है गाइस कोई भी जो गेम है उसको आपको 1080p में हाई सेटिंग में चलाने के लिए, मतलब कि आप कोई भी गेम खेलेंगे अभी के टाइम पे जो ट्रेंडिंग में चल रहे हैं, जो नए गेम है वो आप 1080p resolution में हाई सेटिंग में खेल पाएंगे, उस तरीके का ये पावर लेकर आता है। इसमें आपको एट जीबी एंड फोर जीबी दोनों वेरिएंट मिलते हैं, बट हमारे BUDGET के मुताबिक हम यहाँ पे फोर जीबी वाला जो वेरिएंट है वही ले सकते हैं। अगर आपके पास दो तीन हजार ज्यादा है, मतलब कि दो तीन हजार आप ज्यादा स्पेंड कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे ये रिकमेंडेड करता हूँ आपको कि इसका जो एट जीबी वाला है वो वेरिएंट आप लीजिए, थोड़ी सी आपको परफॉर्मेंस और भी ज्यादा बूस्ट देखने मिलेगी। और यहाँ पे गाइस ये भी मैं कह दूं कि इस ग्राफिक कार्ड में कोई भी मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि पर्टिकुलर यही ब्रांड आपको लेनी है, आपको MSI का मिले तो आप MSI का ग्राफिक कार्ड ले लीजिए, आपको अगर गीगाबाइट का मिलता है तो गीगाबाइट का ले लीजिए, आसूस का मिलता है तो आसूस का ले लीजिए। तीनों में से कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हैं, तीनों में आपको अच्छी क्वालिटी ही मिलेगी। बस यही याद रखना है कि AMD का R X six thousand five hundred X T जो है वो आपको लेना है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी। और अभी इसकी प्राइस की बात करें, मतलब कि मैंने यहाँ पे बात तो कर दी कि ये इतनी अच्छी परफॉर्मेंस देता है, तो अभी ये किस प्राइस में हमको पड़ता है उसके बारे में भी हम बात कर ले। तो ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से पंद्रह हजार या साढ़े चौदह हजार के आसपास आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। आपको ऑनलाइन भी पंद्रह हजार के आसपास मिल सकता है यही मॉडल, ठीक है। तो अभी बात आती है यहाँ पे हमारे जो सारे कंपोनेंट है उनको पावर देने के लिए जो चाहिए पावर सप्लाई, उसकी बात कर ले तो पावर सप्लाई है गाइस वो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट की है। तो डीप कूल की तरफ से पी एफ चार सौ पचास जो मॉडल है वो मैंने सिलेक्ट किया है। 18 प्लस स्टैंडर्ड पावर सप्लाई है। ये पावर सप्लाई है वो हमारे जो कंपोनेंट है उसके लिए इनफ है, मतलब कि हमारे जो सारे कंपोनेंट है उनको तो सिर्फ यहाँ पे 300 से साढ़े तीन सौ वोल्ट की जरूरत है, बट हम यहाँ पे 450 वोल्ट वाली जो पावर सप्लाई है डीप कूल की तरफ से जो आती है उसको हम लगाएंगे। डीप कूल है वो एक अच्छी ब्रांड है, इसीलिए मैंने यहाँ पे डीप कूल की जो ये पावर सप्लाई है उसको यहाँ पे मैंने रिकमेंडेड किया है। तो ये पावर सप्लाई भी गाइस बहुत ही अच्छी डील में अभी के टाइम पे ऑनलाइन मिल रही है, पच्चीस सौ रुपए में मिल जाएगी और पच्चीस सौ रुपए में एकदम वर्थ इट है, वैल्यू फॉर मनी है ये पावर सप्लाई, तो आप इसे परचेस कर सकते हैं। अभी बात करते हैं हमारे इस वीडियो के लास्ट कंपोनेंट, जो कि सारे दूसरे जो हमारे कंपोनेंट है उसको एकदम संभाल के रखेगा, अपने साथ रखेगा, जो कि है कैबिनेट। तो कैबिनेट भी गाइस यहाँ पे मैंने बजट वाला ही यूज किया है, इतना तड़क भड़क वाला यूज नहीं किया है। एंटी स्पोर्ट की तरफ से ये कैबिनेट आता है। आई वन हंड्रेड ट्वेंटी एजी जो मॉडल है वो यहाँ पे ये कैबिनेट मैंने सिलेक्ट किया है। इस कैबिनेट में पीछे की तरफ आपको एक प्री इंस्टॉल 120 mm का फैन भी मिल जाता है। अगर आगे की तरफ आपको लगाने हैं तो आपको खुद को इंस्टॉल करने पड़ेंगे। तो जो ये प्राइस वाइज मिल रहा है उसमें आपको एक टेम्पर ग्लास भी मिल जाता है, जिससे कि आपने जो बिल्ड किया है उसकी खूबसूरती भी आप निखार पाए। मतलब कि ये आपको 2500 से 2300 रुपए में आपको ऑनलाइन मिल जाएगा और ऑफलाइन में तो आई थिंक ये 2000 में भी आपको मिल जाएगा। तो ये कैबिनेट हमारा जो बिल्ड है उसके लिए इतना नहीं कहूंगा कि एकदम बढ़िया है, बेस्ट है, बट जिस प्राइस में मिल रहा है उस मुताबिक ये टेम्पर ग्लास का ऑप्शन दे रहा है। फिर एक प्री इंस्टॉल यहाँ पे जो 120 mm का हमको फैन मिल रहा है, एग्जॉस्ट फैन मिल रहा है, तो ये बातें अच्छी है। और आगे की तरफ आपको थोड़ी सी यहाँ पे आरजीबी भी देखने मिल जाती है, जिससे कि थोड़ा लुक बेटर लगे हमारे इस पीसी का। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमने PC BUILD किए हैं उसके यहाँ पे कुछ गेमिंग बेंचमार्क। डिस्क्लेमर, ये बात ध्यान रखनी है कि यहाँ पे जो बेंचमार्क दिख रहे हैं वो मैंने यूज किए हैं शैडो सेवन नाम की जो यूट्यूब चैनल है उनके, तो हाँ क्रेडिट उनको जाता है। बट यहाँ पे ये स्क्रीन रिकॉर्ड हुई है इसलिए थोड़े से एफपीपीएस जो मिलने चाहिए उससे थोड़े से डाउन दिख सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि इन्होंने सिर्फ यहाँ पे एसएसडी यूज की है और हम हमारे बिल्ड में M dot two S S D use करने वाले हैं, तो वहां पे भी थोड़ा सा एफपीपीएस है उसमें फर्क पड़ सकता है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि यहाँ पे जो एफपीपीएस मिल रहे हैं उससे थोड़े ज्यादा आपको मिलेंगे।